कि अगर हमारे पास एक एक्सपेरिमेंट है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, उसका ग्राफ दिया हुआ है प्यारे बच्चों, ग्राफ में देख रहे हो ये ग्राफिकल क्वेश्चन है, इसे बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट क्लियर होता है और <clears throat> इसको सॉल्व करने की कोशिश करो। कहता है कि अब ग्राफ वगैरह पढ़ो, यहाँ से फोटो इलेक्ट्रिक करंट है और anode potential और रिटार्डिंग पोटेंशियल, मतलब इधर पोटेंशियल पॉजिटिव है और इधर पोटेंशियल निगेटिव है, ये लगाया गया, इधर पॉजिटिव पोटेंशियल है और इधर निगेटिव पोटेंशियल है। कहता है which of the following is correct. अब अगर आप ग्राफ पढ़े होगे तो आपको पता होगा कि अगर ये प्लस टर्मिनल है, इधर फोटो इलेक्ट्रिक करंट है और इधर प्लस टर्मिनल है वोल्टेज और इधर माइनस टर्मिनल वोल्टेज है, ठीक है। आप ग्राफ पढ़े होगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, और ये ग्राफ अगर ऐसे आ रहा है, ये ए एंड बी ऐसे दिया है, ये ए है और ये बी है, तो देखो इस पॉइंट, ये पॉइंट, इस पॉइंट पर दोनों की ये निगेटिव पोटेंशियल इन दोनों की सेम है। पोटेंशियल जो है, ये जो पोटेंशियल होती है वो कट ऑफ पोटेंशियल है। अब दो, हाँ, अगर दो बार एक, अगर एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, तो अगर कट ऑफ पोटेंशियल दो एक्सपेरिमेंट में सेम है तो कहता है पहला जो radiations of the same frequency but of the different intensity, तो रेडिएशंस जो भी बहुत सारे इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं सभी को अगर मैक्सिमम वाले को रोक दिए तो सभी तो रुक ही जाएंगे ना मेरे भाई। तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी जो होती है इलेक्ट्रॉन की वो हाफ एम we square, और डिटेल में समझाऊं इसको, देखो यहाँ से ऐसे एक्सपेरिमेंट करते हो, यहाँ से एक्सपेरिमेंट करते हो ये प्लस है और इस पे माइनस इस टाइम लगाए हो तो रोकना है, जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ रहे हैं तो मैक्सिमम वाले को इलेक्ट्रॉन्स, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, मैक्सिमम वाले को जब मैं रोक दूंगा तो मैक्सिमम वाले को रोकने के लिए kinetic energy half M V square cut off potential E B C के इक्वल है। तो ये anode की पोटेंशियल है मैग्नीट्यूड, जिसे मैं इसको रोक दे रहा हूँ। तो ऑब्वियसली देखो काइनेटिक एनर्जी जो है anode की काइनेटिक एनर्जी या कट ऑफ पोटेंशियल वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है, इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं करती है। तो ये इस और इस मतलब इस पहले वाले और दूसरे वाले की ग्राफ की फ्रीक्वेंसी सेम है, इसकी फ्रीक्वेंसी F1 है, इसकी फ्रीक्वेंसी F2 है, तो F1 is equal to F2। तो मतलब जो एक्सपेरिमेंट हुआ है यहाँ से जो रेडिएशन डाले गए हैं जिनकी वजह से इलेक्ट्रॉन बाहर आ गए हैं, तो उन दोनों में दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है, तभी जाके जो इलेक्ट्रॉन्स पहले और दूसरे में आ रहे हैं उनकी कट ऑफ पोटेंशियल सेम आ रही है।
चलो अब यहाँ से और ए एंड बी देखोगे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट पहले वाले में तो ए में अगर photo electric current I one है, दूसरे में आई टू है, तो दूसरे वाले में फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा है यार। फोटो इलेक्ट्रिक करंट अगर ज़्यादा होगी तो इसका मतलब ये हुआ कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा है, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा है मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स ज़्यादा पड़े हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स ज़्यादा पड़े हैं मतलब इंटेंसिटी बढ़ाई गई है। तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा है दूसरे में मतलब बी वाले में, तो इसका मतलब ये हुआ कि उसमें intensity of two is greater than intensity of first. तो ये इन दोनों से क्लियर होता है। तो curve, uh, A and B represent the radiation of same frequency, बात तो बिल्कुल सही है, and of different intensity, obviously different intensity, इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है, इसकी कम है, इसलिए फोटो इलेक्ट्रिक करंट इसमें ज़्यादा है, इसमें फोटो इलेक्ट्रिक कम है, मतलब ए ऑप्शन ही सही है, बाकी आप चेक कर सकते हो। कहता।